लिबनान में इजलेली सेना की ओर से चलाए जा रहे जमीनी ऑपरिशन इजलेल पर ही बैकफ़ार होते नज़र आ रहे है गाजा में हमास से उलज रहे इसराइली सेना पहले ही बड़े घठकों से त्रस्त हो चुकी है अब लेबनान में उसे हिजबुला की कड़ी चुनोती का सामना करना पड़ रहा है यही बचा है कि इसराइल को अपनी शुरुवाती दोर से हिजबुला से टक कर मिल रही है हाल में इसराइली रक्षा बलुग ने खुलासा किया कि रक्षडी लिबनान में हिजबुला के खिलाव भीशड लड़ाई में 10 इसराइली सैनिक मारे गए और कम चेकम 28 सन्ने घायल हो गए बताया जाता है कि इसराइली सैनिकों की मौत सिर्फ 24 घंटे के भी तरतीन अलग-अलग घटनाओं में हुई लिबनान में जमीनी हमले की शुरुआत के बाद से भीशड लड़ाई के दौरान 27 सैनिक मारे गए हैं लेकिन इस हफते की शुरुआत में हिजबुला ने दावा किया कि उसने 70 इसराइली सैनिकों को मार गिराया है सबसे हालिया घटना में आठवी हसकेन ब्रिगेट के 89 बटालियन में 5 रितर्फ सैनिक मारे गए ये तब हुआ जब दक्ष्री लिबनान में एक इमारत में हिजबुला का रॉकेट सप्लाई पॉइंट पर गिरा इस दौरान 19 अन्य घायल हो गए जिसमें से 4 की हालत बेहत गंभीर बताई गई है आर्मी रेडियो के मताबिक घटना की आईडियेफ की जाज के पहले नतीजों में कहा गया कि 89 बटालियन कई दिनों से मोर्चे के पूरवी हिस्से में एक गाउं पर हमला कर रही थी 24 अक्टूबर की देर रात हिजबुला ने आईडियेफ पर रॉकेटों की बोचार की जिसमें से एक रॉकेट उस इमारत पर जागिरा जहां एक रसत काफिला मैदान में सेनिकों के लिए सप्लाई लेकर आया था कुल 24 जवान घायल हुए जिन में से 5 की बाद में मौत हो गए चार को गंभीर चोटे आई टाइमस ओफ इसराइल के मताबिक इसके अलावा चार रिजर्व सैनिक तब मारे गए जब हिजबुला के लड़ाके सुरंग की शाफ्ट से निकले और ग्रेनेट फिक कर आईडिय अफ सैनिकों को चौका दिया था जबकि पांचवा सैनिक एक अलग घटना में मारा गया इसराइली सेना ने बताया कि लेबनानी सीमा पार से उसके हमलों का मकसद इजबुला के बुनियादी धाचे को नश्ट करना है इसने पहले ही कई सीमा वर्ती गावों को उड़ा दिया है लेबनान के दक्षड में हिंसक हमले जारी रखे हुए निवासियों को घर वापस न लोटने की चेताब नी दे रहा है वहीं इस घटना पर इसराइली पीम ने भी दुख जताया है नेतन्याहू ने कहा कि पूरा देश हजकेन ब्रिगेट की 89 बटालियन के 5 रणावकों की मौत पर शोक मना रहा है जो दक्षड लेबनान में मारे गए जवानों ने हमारी सुरक्षा के लिए सबसे बड़ा बलिदान दिया इस बीच इसराइली सेना प्रमुख हर्जी हलेवी ने कहा लेबनान के साथ उत्री मोर्चे पर युद्ध वास्तव में हिजबुला के कमांडरों को बाहर निकाले जाने के बाद रुक सकता है मगर ये इसराइली पीम की ओर से अपनाए गए रुक को नहीं दिखाता है जिनोंने युद्ध विराम समझोते से इंकार कर दिया है लेकिन बावजूद इसके ऐसा माना जा रहा है कि समूफिर से संगठित हो रहा है युद्ध में अधिक एडवांस हत्यारों का इस्तमाल करना शुरू कर रहा है